हेलो गाइस, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल UNIQ Medicine पर। और इस वीडियो में हम बात करेंगे eye drop I light D के बारे में। तो गाइस, आई लाइट डी एक आई और Ear Drop होता है, मतलब कि आप इसको आंख और कान दोनों में यूज़ कर सकते हैं। प्रिस्क्रिप्शन Medicine है, टेन एम एल के पैक में आती है। और गाइस, इसके अलावा अगर हम बात करें कि इस eye drop को कब यूज़ किया जाता है, क्या-क्या फ़ायदे देता है, यूज़ करते समय आपको क्या सावधानियां रखनी है, तो सारी चीज़ें हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को स्किप बिल्कुल मत कीजिए ताकि आपको इसके बारे में कंप्लीट जानकारी मिल सके। तो गाइज, आई लाइट डी ये इसका कंपनी के द्वारा दिया गया ब्रांड नेम है। आई और Ear Drop है, मतलब ये आंख और कान दोनों के लिए है, तो दोनों जगह जो इसके फायदे होंगे वो सेम होंगे। आर एक्स मीन्स एक प्रिस्क्रिप्शन Medicine है, टेन एम एल के पैक में है। और अगर हम इसके एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट यानी कि इसकी फार्माकोलॉजिकल नेम को देखें, इसके अंदर देखें कि कौन से साल्ट हैं, तो गाइज इसके अंदर Ofloxacin and Dexamethasone दो अलग-अलग साल्ट हैं। तो गाइज अब हम जानेंगे कि इस Medicine के क्या फायदे होते हैं। तो गाइज अगर हम इसके फायदे देखें तो ये Medicine antibiotic है और साथ ही एक steroid का कॉम्बिनेशन है। Ofloxacin इसके अंदर एक antibiotic Medicine है, साथ ही Dexamethasone एक steroid है। तो दोनों को मिलाकर इसको तैयार किया है ताकि ये आंख और कान में होने वाले फंगल इन्फेक्शन या bacterial इन्फेक्शन को ठीक कर सके और साथ ही आंख या कान में किसी तरह की सूजन है, redness है या itching है, उसको भी ये ठीक कर सके। तो ओवरऑल इस Medicine का जो काम होता है कि जब किसी को आंख या कान में कोई bacterial इन्फेक्शन हो जाता है, कोई फंगल इन्फेक्शन हो जाता है, पस आने लगता है, मवाद जैसा आने लगता है या पपड़ी जैसी जमने लगती है और इसके साथ ही आंख या कान में swelling मतलब कि सूजन होने लगती है, खुजली होने लगती है, पेन होता है, तो इस तरह की समस्या को ठीक करने का ये Medicine काम करती है। दोस्तों, जैसा कि हमने बात की, दो अलग-अलग Medicine है, तो एक कॉम्बिनेशन Medicine है और Ofloxacin और Dexamethasone का जो कॉम्बिनेशन है वो इस Medicine को काफ़ी यूनिक बना देता है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग बना देता है, जिससे कि ये bacterial इन्फेक्शन, फंगल इन्फेक्शन और सूजन, redness, लालामी, ये सारी समस्या को ठीक करती है। दोस्तों, इस Medicine को यूज करते समय आपको ध्यान रखना है कि कभी भी आप सेल्फ मेडिकेशन ना करें। रेड स्ट्रिप Medicine है, हमेशा अपने डॉक्टर के पर्चे पर लें, डॉक्टर को दिखा के लें। इंजेक्शन के लिए नहीं है, आपको सिर्फ एक्सटर्नल यूज करना है, मतलब कि आपको बॉडी के बाहर जो है यूज करना है, इंजेक्टेड फॉर्म में नहीं लेना है। दोस्तों, इसका जो एमआरपी और एक्सपायरी की अगर हम बात करें तो 2024 की एक्सपायरी है, सैंतालीस रुपये में आपको मिल जाती है और एचआर फार्मा के द्वारा ये Medicine बनाई जाती है।
दोस्तों, इसका अगर हम कंपोजिशन देखें तो आप देख सकते हैं कि इसके अंदर Ofloxacin इंडियन फार्माकोपिया के अकॉर्डिंग 0.3 परसेंट वेट बाय वॉल्यूम की फॉर्म में है। साथ ही Dexamethasone sodium phosphate Indian pharmacopoeia के अकॉर्डिंग 0.025 परसेंट वेट बाय वॉल्यूम की फॉर्म में। और इसके अलावा दोस्तों, इसमें methyl cellulose, benzalkonium chloride as a preservative use किए हैं और साथ ही स्टेराइल एक्वस बेस मिलाए गए हैं जो कि क्वांटिटी सफिशियंट है। दोस्तों, आपको इस Medicine को लेते समय ध्यान रखना है कि जब भी आप इस Medicine का यूज़ करते हैं तो कभी भी इसकी टिप में कोई नुकीली चीज़ ना चुभाएं। इसके कैप के अंदर एक स्पाइक आपको दिख रहा है, एक नुकीला कांटा जैसा दिया है, तो जब भी आप नई ड्रॉप लेकर आते हैं तो इसको एंटी क्लॉकवाइज इस तरह से थोड़ा टाइट करके घुमाते हैं तो ये कांटा अपने आप से खुद से होल कर देता है और आपकी जो Medicine है वो ख़राब नहीं होती है। दोस्तों, Medicine को यूज़ करना है मरीज़ को लिटाकर जेंटल तरीके से उसकी आंखों में एक से दो ड्रॉप जितनी आपके डॉक्टर बताते हैं उतनी डालनी है और इसके बाद दोस्तों अच्छी तरह से कैप को वापस लगाकर Medicine को कंटेनर के अंदर रख के आपको धूल धूप गर्मी वाली जगह से बचा के रखना है। तो ये आपको ध्यान रखना है। दोस्तों, Medicine को यूज़ करने से पहले अपने हाथों को अच्छी तरह से साफ करें, मरीज़ की आंखों को साफ पानी से धुलवा दें ताकि ये Medicine अपने भरपूर फायदे दे सके। और दोस्तों, इसके अलावा इस Medicine को बच्चों की पहुंच से दूर रखें, साफ सुथरी जगह में रखें। ये सारी चीज़ें आपने फॉलो करनी है। दोस्तों, अगर हम बात करें कि इस Medicine के ऐसे कौन से कॉमन साइड इफेक्ट हैं जो किसी पेशेंट को आ सकते हैं, तो गाइज हो सकता है इस Medicine को लेने के बाद पेशेंट की आंखों में इरिटेशन बढ़ जाए या इरिटेशन होने लगे, या फिर आंखों में redness बढ़ सकती है, आंखों में चुभन लग सकती है, खड़कन हो सकती है। तो ऐसे सिम्टम्स अगर आते हैं दोस्तों तो आपको बिल्कुल देर नहीं करनी है, Medicine को डिसकंटिन्यू करना है, मतलब इसको लेना बंद करना है और तुरंत अपने डॉक्टर से मिलना है ताकि आपके डॉक्टर आपको एक सही ट्रीटमेंट दे सकें। तो दोस्तों, जब भी आप किसी भी Medicine का यूज़ करते हैं इन सभी बातों को फॉलो करें, सारी चीज़ों को फॉलो करें, जिससे क्या है कि आपको किसी तरह का नुकसान ना हो। दोस्तों, ये वीडियो सिर्फ आपकी जानकारी के लिए है, यहाँ हम किसी भी तरह की सेल्फ मेडिकेशन को बढ़ावा नहीं देते हैं। हमारी वीडियो बनाने का मकसद इतना होता है कि आपको एक जनरल इन्फॉर्मेशन दी जा सके। तो गाइज, उम्मीद है कि आज की इस वीडियो में आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा, वीडियो आपको पसंद आएगा और वीडियो अच्छा लगता है तो आप इस वीडियो को लाइक और शेयर कर सकते हैं। साथ ही आपके अपने चैनल Unique Medicine को सब्सक्राइब करके Unique Medicine परिवार का हिस्सा बने और देखते रहें ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो। दोस्तों, वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। सेफ रहें, अपना ख्याल रखें। जय हिंद, वंदे मातरम।